अब अपना सवाल है, देखो, उस वृत्त का व्यास ज्ञात कीजिए जिसका क्षेत्रफल 20 सेमी तथा 48 सेमी व्यास वाले दो वृत्तों के क्षेत्रफल के बराबर है। यानी एक वृत्त कितना है 20 सेमी, दूसरा वृत्त कितना है 48 सेमी व्यास का है। इन दोनों का जितना क्षेत्रफल है उतना एक बड़े वृत्त का क्षेत्रफल होना चाहिए और उस वृत्त का अपने को व्यास ज्ञात करना है। अब सबसे पहले देखिए, अपने सबसे पहले अपने करते हैं, यानी पहला जो वृत्त है, पहले वृत्त की त्रिज्या, तो व्यास के बटा में दो करिए, व्यास है सॉरी बीस बटा दो दस सेमी। पहले वृत्त की जो त्रिज्या आ गई दस सेमी। दूसरे वृत्त की त्रिज्या अड़तालीस बटे दो बराबर चौबीस सेमी। ठीक है, अब इन दोनों का क्षेत्रफल करना है। अपने इसको छोटे वाले वृत्त को आर वन, उसकी त्रिज्या को आर वन से प्रदर्शित करते हैं और इसकी त्रिज्या को आर टू से, और जो इन दोनों के क्षेत्रफल के बराबर बड़ा वृत्त बनेगा तो बड़े वृत्त की त्रिज्या को अपने बड़े वृत्त की त्रिज्या को अपने प्रदर्शित करते हैं आर कैपिटल आर से, कैपिटल आर से। अब अपने देखो, सबसे पहले तो इसका बड़े वृत्त का जो क्षेत्रफल है वो लिखेंगे पाई कैपिटल आर का स्क्वायर। अब इसका क्षेत्रफल इन दोनों वृत्तों के क्षेत्रफल के बराबर है तो इसका लिखेंगे पाई आर वन का स्क्वायर प्लस पाई आर टू का स्क्वायर। ठीक, अब अपने इसको यहीं पे देखो, तीनों में आर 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 आर, यहाँ पाई आर स्क्वायर, इन दोनों में पाई को कॉमन निकाल देता हूँ, आर वन का स्क्वायर और आर टू का स्क्वायर।
इसको इससे काट देते हैं, गया काम से बराबर। ये हो गया आर कैपिटल आर का स्क्वायर। अब देखिए अपने ये क्या है, आर वन का स्क्वायर, आर वन कितना है दस, दस का स्क्वायर प्लस are to कितना था चौबीस का स्क्वायर, आर स्क्वायर बराबर दस आया सौ, चौबीस चौबीस पाँच सौ छिहत्तर। अब अपने इसके ऊपर अगर अपने इसको इसकी घात को उड़ाएंगे तो आगे वाले पे रूट लगा देंगे, आगे वाले पे रूट लगा देंगे। अब देखिए आगे वाले रूट लगाने के लिए इसकी घात को उड़ा दो, हम्म, दोनों को जोड़ दो, छः सौ छिहत्तर का रूट हो गया, यानी दोनों तरफ वर्गमूल लेंगे। आर बराबर छः सौ छिहत्तर का रूट कितना होता है, यानी वर्गमूल कितना होता है छब्बीस सेमी। ये तो हो गई बड़े वृत्त की त्रिज्या। अपने को पूछा है उसका व्यास, क्या पूछा है व्यास क्या होता है, त्रिज्या का दुगुना, आर इंटू टू व्यास। तो अपने छब्बीस गुणा दो बराबर बावन सेमी, ये हो गया इसका व्यास। ठीक है।